तो बीजेपी नेता अश्विनी शर्मा को आप सुन रहे थे। आज राज्यपाल से बीजेपी के प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की और चिंता जाहिर की। इस पूरे मामले को लेकर अब ये कहा जा रहा है कि डीजीपी और मुख्य सचिव को बर्खास्त किया जाए। लेकिन पीएम की सुरक्षा में चूक मामले में पंजाब सरकार भी एक्शन में है। पंजाब सरकार ने इस मामले पर हाई लेवल कमेटी बनाने का फैसला लिया है। ये कमेटी तीन दिनों के अंदर अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। इससे पहले कल पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह कहा था कि पीएम मोदी की सुरक्षा में कोई चूक नहीं हुई है और उन्हें कोई खतरा नहीं हुआ है। लेकिन अब पंजाब सरकार की तरफ से हाई लेवल कमेटी बनाई गई है। तीन दिन के भीतर अपनी रिपोर्ट सौंपेगी ये कमेटी। और दूसरी ही तरफ मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो हुआ है वो कुदरती है, हमारी तरफ से पुख्ता तैयारियां की गई थी, सुरक्षा के तमाम इंतजाम किए गए थे। और पीएम मोदी के पंजाब दौरे में सुरक्षा में हुई चूक का मामला लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कल पंजाब दौरे में Firozpur जाते वक्त पीएम मोदी के काफिले को रास्ते में प्रदर्शनकारियों ने रोक लिया। वहां पीएम मोदी करीब 20 मिनट तक फंसे रहे। इस मामले में बीजेपी लगातार पंजाब सरकार और कांग्रेस पर हमलावर है। बीजेपी इसे कांग्रेस की साजिश बता रही है। इस बीच पीएम की सुरक्षा की जांच के लिए पंजाब सरकार ने एक कमेटी बना दी है, जिसे तीन दिन में अपनी रिपोर्ट सौंपनी है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला उठा, जिसकी कल सुनवाई हो सकती है। चंडीगढ़ में बीजेपी का एक प्रतिनिधि मंडल पंजाब के राज्यपाल से मुलाकात करने भी पहुंचा, मुलाकात हुई भी और इस पूरे मामले को लेकर अपनी शिकायत बीजेपी नेताओं की तरफ से दर्ज करवाई गई। वहीं बीजेपी ने एक वीडियो भी जारी किया और कांग्रेस पर देश में दंगा कराने की कोशिश का बड़ा आरोप लगाया। और ये पांच तस्वीर आप देखिए, पहली सबसे बड़ी तस्वीर जिसके बाद लगातार पूरे देश में घमासान मचा हुआ है कि आखिर इतनी बड़ी चूक, इतनी बड़ी साजिश पीएम मोदी की सुरक्षा के मद्देनजर इस पूरे मामले को लेकर अब निष्पक्ष जांच की मांग उठ रही है। लेकिन चूक की जांच होगी, ये आश्वासन मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी की तरफ से दिया गया है और लगातार बीजेपी अलग अलग वीडियो के जरिए कांग्रेस पर हमला बोलती हुई। और केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कांग्रेस पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने ये कहा है कि पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक एक साजिश थी और कांग्रेस इस साजिश के पीछे है। प्रहलाद जोशी ने यह भी आरोप लगाया है कि कांग्रेस ने यह सोची समझी साजिश पाकिस्तान की सीमा के पास रची। उन्होंने कांग्रेस आलाकमान से माफी की मांग की है। पीएम मोदी का काफिला जहां रोका गया वो जगह पाकिस्तान की बॉर्डर से कुछ ही दूरी पर थी।
ये मामूली घटना नहीं है। ये घटना बहुत सोच समझकर वेल हैच्ड प्लान है, ये वेल हैच्ड कॉन्स्पिरेसी है। इसमें शायद पाकिस्तान का भी कुछ रोल है। कांग्रेस और पाकिस्तान के बीच एक समझौता है। पाकिस्तान के बॉर्डर पे प्रधानमंत्री जी को इतने देर तक जो रुक, रुकना मजबूर कर दिया, इसमें बहुत बड़ा षड्यंत्र है। कांग्रेस पार्टी देश के लिए इसका एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा। कांग्रेस अध्यक्ष को कुछ थोड़ी तो भी शर्म है तो इतने इतने बरसों तक देश में राज किया है, देश का क्षमा प्रार्थना करना चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री देश का होता है।
गृह मंत्री अमित शाह ने पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक पर एक ट्वीट किया है और कांग्रेस को घेरते हुए ये लिखा कि पंजाब में हुई घटना इस बात का ट्रेलर है कि कांग्रेस कैसे सोचती है और काम करती है। जनता के बार बार ठुकराए जाने से पागलपन के रास्ते पर है। कांग्रेस के बड़े नेताओं को भारत की जनता से माफी मांगनी चाहिए। ये ट्वीट अमित शाह की तरफ से किया गया है, जो कि सीधे तौर पर कांग्रेस पार्टी पर, पंजाब सरकार पर हमला बोलते हुए नजर आए। और इसके साथ ही पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक पर गृह मंत्री अमित शाह ने एक और ट्वीट किया है, उसमें क्या कुछ लिखा गया वो जरा आप देख लीजिए। एमएचए ने पंजाब में पीएम की सुरक्षा में चूक पर रिपोर्ट मांगी है। पीएम की सुरक्षा में लापरवाही अस्वीकार्य है, जवाबदेही तय की जाएगी। ये एक और ट्वीट। और पंजाब में पीएम की सुरक्षा के चूक पर घमासान शुरू हो चुका है। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कांग्रेस पर हमला करते हुए कहा कि कांग्रेस की खूनी साजिश नाकाम हो गई। वहीं पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने दावा किया है कि पीएम मोदी को कोई खतरा नहीं था और उनकी सुरक्षा में कोई चूक नहीं हुई।
पंजाब की पुण्य धरती पर कांग्रेस के खूनी इरादे नाकाम रहे। जो लोग कांग्रेस पार्टी में मोदी से घृणा करते हैं, देश के प्रधानमंत्री को, उनकी सिक्योरिटी को किस तरह से भंग किया जाए उसके लिए प्रयासरत थे।
ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ, ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਲੈਪਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਣਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਰੋਜ਼ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਹਰ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਚੋਣਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸੜਕ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਸਕ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਰਾਤ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕੀਤੇ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਈਏ, ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਲਈਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟ ਕਰਕੇ ਮਨਾਓ, ਇਹ ਮਨ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਓ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ। ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਤੇ ਕੋਈ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸੋਚ ਹੋਈ ਹੈ।
और बीजेपी नेता मीनाक्षी लेखी ने भी कांग्रेस पर हमला बोला और कहा कि कांग्रेस नहीं चाहती कि पीएम मोदी पंजाब जाए, जबकि कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने इसे बीजेपी का एक हथकंडा करार दिया।
पंद्रह मिनट उनकी गाड़ी खड़ी रही है और उसके बाद कोटपुल से उनकी गाड़ी को वापस जाना पड़ा। और उसके अलावा आ, सबसे बड़ी बात कि उन्होंने भटिंडा जाकर एयरपोर्ट से बोला कि आ, आप अपने मुख्यमंत्री को धन्यवाद देना कि मैं जिंदा भटिंडा लौट आया हूँ।
अगर भारतीय जनता पार्टी के लोग राजस्थान से, हरियाणा से, पंजाब से भीड़ नहीं जुटा पाए, क्योंकि भारी विरोध किसान वर्ग में, आम जनमानस में महंगाई और किसानों के साथ जो सौतेला व्यवहार किया जा रहा है उसको लेकर है भाजपा के विरुद्ध, तो अब उल जलूल बातें की जा रही हैं।
तो पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक पर Firozpur से कांग्रेस विधायक परमिंदर सिंह पिंकी ने पंजाब के डीजीपी पर ही सवाल उठाए हैं। उन्होंने पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई चूक के लिए पंजाब के डीजीपी को सीधे तौर पर जिम्मेदार ठहराया।
वो कहते हैं कि जी एसएसपी Firozpur सस्पेंड कर दो, वो कहते हैं एसएसपी फरीदकोट सस्पेंड कर दो। भाई क्यों SSP Faridkot and SSP Firozpur suspend कर दें? क्योंकि आपने काम नहीं किया, जिसने काम नहीं किया उनकी जिम्मेवारी ठहरानी चाहिए। और मैंने मुख्यमंत्री जी को भी कहा कि टाइम बाउंड इसकी इंक्वायरी कराएं, जिसका भी कसूर बनता है, डीजीपी साहब का कसूर है तो उनके ऊपर सख्त से सख्त एक्शन लेना चाहिए।
पीएम मोदी की सुरक्षा में हुई बड़ी चूक पर बीजेपी ने इसे पंजाब की कांग्रेस सरकार की नाकामी बताया।
तब जिस तरह से उनकी सुरक्षा में सेंध लगाई गई, माननीय प्रधानमंत्री जी को लगभग 20 से 25 मिनट तक बिना सुरक्षा कवच के वहां रास्ते में रुके रहना पड़ा। ये पंजाब की वर्तमान सरकार की विफलता का द्योतक है।
प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक, इसमें भी कांग्रेस की बदनीयती नजर आती है। कांग्रेस को इसके लिए देश से माफी मांगना चाहिए।
इस देश के प्रधानमंत्री के साथ कोई स्टेट की इस प्रकार की इकाई ऐसा एक घिनौना हरकत कर सकती है तो ये बहुत निंदनीय घटना है। और मैं समझता हूँ कि वहाँ के चीफ मिनिस्टर चन्नी को बिल्कुल भी अब अधिकार नहीं है वहाँ के शासन करने का, उसको तुरंत अपने पद को त्याग देना चाहिए।